हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग straddle chain के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि ऑप्शन चेन का एक एडवांस फीचर्स है। ऑप्शन चेन के अंदर आपको दोनों साइड में एनालिसिस करना पड़ता है, कॉल और पुट साइड में। जैसे कि PCR रेशियो देखते हो, ओपन इंटरेस्ट देखते हो और उसके बेसिस पे आप डिसीजन ले पाते हो कि मार्केट में कहाँ सपोर्ट और कहाँ रेजिस्टेंस बन रहा है और उसके बेसिस पे आप ट्रेड ले पाते हो। इतना सारा तामझाम न करके आप इसको बाईपास कर सकते हो एक straddle chain की मदद से, जहां पे आपको कॉल और पुट दोनों साइड में एनालिसिस करने की जरूरत नहीं पड़ती है। आपको सिंपल सा स्ट्राइक प्राइस दिखाई देगा, स्ट्रेडल प्राइस दिखाई देगा और उसमें से आप चूज कर सकते हो ओपन इंटरेस्ट या फिर पीसीआर वैल्यू को देख करके। तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जो कि एडवांस फीचर्स आप लोगों को straddle chain के अंदर देखने को मिलता है। और ये फीचर्स धन ऐप की तरफ से प्रोवाइडेड है, सभी ब्रोकर्स आपको ये चीज प्रोवाइड नहीं करते हैं। तो इसी के बारे में आपको डिटेल में जानने को मिलेगा। अगर आप भी सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखना, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप एक नॉन डायरेक्शनल ट्रेडर हो तो आपके लिए ये straddle chain बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है। लेट से आप स्ट्रेडल किसको बोलते हैं? स्ट्रेडल मतलब ये होता है कि आप एक ही सेम स्ट्राइक प्राइस पे कॉल और पुट दोनों साइड में या तो ऑप्शंस को बाइंग कर लेते हो या फिर शॉर्ट कर देते हो, इसी को बोला जाता है स्ट्रेडल। अगर आप किसी एक स्ट्राइक प्राइस पे कॉल और पुट दोनों साइड में बाइंग करते हो तो उसको बोला जाता है लॉन्ग स्ट्रेडल। अगर आप वहां पे शॉर्ट करते हो तो उसको बोला जाता है शॉर्ट स्ट्रेडल। अब ये चीज आप चाहो तो एट द मनी में भी कर सकते हो या फिर थोड़ा बहुत इन द मनी या थोड़ा बहुत आउट ऑफ द मनी में भी जा करके ये स्ट्रेडल ऑप्शंस को आप स्ट्रेटजीज के रूप में यूज कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि कैसे आपको यहाँ पे straddle chain मिलेगा। तो आप यहाँ पर आ जाइए। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो वेब डॉट धन डॉट के ऊपर मैंने लॉगिन कर लिया है। एंड अगर आपका डीमेट अकाउंट धन के ऊपर ऑलरेडी पहले से है तो आप भी इस तरह से लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका डीमेट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं है तो आपको अकाउंट ओपनिंग लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। आप वहां से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं फ्री में और यहाँ पे कोई भी एएमसी चार्ज नहीं लगेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरह से लॉगिन करना है। इसके होम पेज में कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पर आपको मिलेगा ऑप्शन ट्रेडर वाला ऑप्शन। तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने यहाँ पर क्लिक करा, ऑप्शन ट्रेडर वाले वेब पेज पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। यहाँ पे स्ट्रेटजीज बिल्डर में आपको लॉगिन करके दे दिया है। अब यहाँ पे आपको straddle chain ओपन करना है। तो straddle chain कैसे ओपन होगा, सिंपली इसके लिए यहाँ पे एनालिसिस वाले ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक करना है। straddle chain ऑप्शंस मिल जाएगा, straddle chain पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने straddle chain ओपन होकर के आ गया है। अब यहाँ पे आपको क्या क्या एनालिसिस करना है ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस दिखाई दे रहा है, मतलब यहाँ पे हर एक स्ट्राइक प्राइस वही चीजें शो कर रही है जो आपको ऑप्शन चेन के अंदर दिखाई देती हैं। तो स्ट्राइक प्राइस तो सेम ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपको स्ट्रेडल प्राइस दिखाई दे रहा है। अब स्ट्रेडल प्राइस का मतलब क्या होता है ध्यान दीजिएगा। लेट से अभी यहाँ पे इक्यावन हजार छह सौ का स्ट्राइक प्राइस है जिसके अंदर अगर आप यहाँ पे ऑप्शन चेन के अंदर भी देखोगे, ठीक है, इक्यावन हजार छह सौ के ऊपर, तो यहाँ पे सीई के अंदर भी कुछ ना कुछ प्रीमियम होंगे और पुट ऑप्शंस यानी कि पीई के अंदर भी कुछ ना कुछ आपके प्रीमियम होंगे। तो कॉल और पुट दोनों का प्रीमियम मिला करके जो प्राइस बनता है उसको बोला जाता है स्ट्रेडल प्राइस, यानी कि इक्यावन हजार छह सौ पे जो कॉल और पुट का प्रीमियम को हम लोग ऐड करते हैं सीई, ठीक है, सीई प्लस पीई, अगर इसके प्रीमियम को ऐड कर देंगे तो ये हमारा स्ट्रेडल प्राइस निकल करके आ जाएगा। सिमिलरली हर एक स्ट्राइक प्राइस पे आपको ये स्ट्रेडल प्राइस देखने को मिल रहे हैं, यानी कि कॉल और पुट दोनों के प्रीमियम यहाँ पर ऐड करके दिखा रहे हैं, सो that आपको यहाँ पे ज्यादा प्रीमियम देखने को मिल रहा है हर एक स्ट्राइक प्राइस पे। इसके अलावा आपको यहाँ पर चेंजेस देखने को मिल रहा है कि कितना चेंजेस हुआ है जिस ट्रेडिंग सेशंस में ये ट्रेड हुआ है। अभी तो मार्केट फिलहाल बंद है, लेकिन जिस दिन ट्रेड हुआ है लास्ट ट्रेडिंग सेशंस में, उस दिन कितना यहाँ पे चेंजेस हुआ है। इसके अलावा आपको यहाँ पर थीटा का वैल्यू देखने को मिल जाता है। थीटा मतलब ये होता है कि अगर मार्केट यहीं की यहीं पर ट्रेड करता रह जाता है या फिर पूरे दिन भर में यहाँ पर आकर के क्लोज कर देता है, अगर मार्केट कहीं भी मूव नहीं करता है तो कितना आपका थीटा डीके की वजह से प्रीमियम गिरेगा, तो वो चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। थीटा के अंदर डेल्टा बताता है कि आपके प्रीमियम किस स्पीड से बढ़ेंगे, ठीक है, तो ये डेल्टा बता देता है। वेगा, गामा, गामा क्या करता है, गामा एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है जो कि डेल्टा के वैल्यू को बढ़ाने का काम करता है। तो डेल्टा अगर, अगर गामा बढ़ेगा तो डेल्टा भी बढ़ेगा और डेल्टा बढ़ेगा तो इनडायरेक्टली आपके प्रीमियम बढ़ेंगे, और अगर गामा कम हो रहा है तो डेल्टा भी कम होगा और डेल्टा कम होगा तो आपके प्रीमियम भी कम होंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे इन सब का अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए कि कैसे डेल्टा, थीटा, गामा, वेगा ये चारों चीजें काम करती हैं, तो इनके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देख करके आप सीख सकते हैं कि ये ऑप्शंस ग्रीक्स कैसे काम करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये चारों ग्रीक्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा एवरेज इंप्लाइड वॉलेटिलिटी देखने को मिल रहा है कि हर एक स्ट्राइक प्राइस पे कितना आईवी यहाँ पे जनरेट हो रहा है, तो इंप्लाइड वॉलेटिलिटी भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे पीसीआर दिखाई दे रहा है। अब देखिए पीसीआर का मतलब होता है पुट कॉल रेशियो। अब ये पुट कॉल रेशियो वॉल्यूम का भी निकाला जाता है कहीं कहीं पे, और कहीं कहीं पे ओपन इंटरेस्ट का भी निकाला जाता है। तो यहाँ पे ओआई लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट का पीसीआर कैलकुलेट करके यहाँ पर आपको शो कर रहा है इस straddle chain के अंदर। इसके अलावा राइट साइड में आपको कंबाइंड ओआई दिखाई दे रहा है, यानी कि ओपन इंटरेस्ट जो होता है कॉल और पुट दोनों साइड में, वो यहाँ पे कंबाइंड होकर के आपको यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर कंबाइंड ओआई देख सकते हो, पीसीआर रेशियो देख सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पे स्ट्रेडल प्राइस दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या चीज ध्यान देना है, हर एक स्ट्राइक प्राइस पे अगर आप अपने कर्सर को लेकर के जाओगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा बाई स्ट्रेडल, सेल स्ट्रेडल और सी इन बिल्डर। तीनों का मतलब समझते हैं। बाई स्ट्रेडल का मतलब ये होता है कि अगर आप कॉल और पुट दोनों साइड में इस सेम स्ट्राइक प्राइस पे क्या करना चाहते हो, ऑप्शंस को बाय करना चाहते हो, यानी कि आपका नॉन डायरेक्शनल ट्रेड होने वाला है। अगर मार्केट बहुत ज्यादा बुलिश हो जाता है या बहुत ज्यादा बेरिश हो जाता है तो उस केस में आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा।
अभी हम लोग यहाँ पे स्ट्रेटजी बिल्डर के अंदर भी यहाँ पे पे ऑफ ग्राफ देखेंगे कि मार्केट कितना ऊपर जाएगा या कितना नीचे जाएगा, तो आपको कितना प्रॉफिट या फिर कितना लॉसेस हो सकते हैं और यहाँ पे आपको कितने प्रीमियम की जरूरत होगी, वो सारी चीजें हम लोग आगे अभी देखेंगे। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि बाय स्ट्रेडल पर अगर आप क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह का पॉपअप विंडो आपके सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको क्या-क्या डिटेल्स देखने को मिलती है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि फंड्स कितना अवेलेबल है आपके वॉलेट के अंदर एंड नेट प्रीमियम यहाँ पे कितना देना पड़ेगा। ठीक है, तो नेट प्रीमियम आपको यहाँ पर शो कर रहा है और प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होगा, एलटीपी आप यहाँ पर देख सकते हो, ये कॉल का एलटीपी है और ये पुट का एलटीपी है, इन दोनों को ऐड कर देंगे। इसके बाद आपको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर देना है। तो एक लॉट यहाँ पे हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, एक लॉट में निफ्टी फिफ्टी के अंदर 25 क्वांटिटी होता है और बैंक निफ्टी के अंदर 15 क्वांटिटी होता है। तो आप अगर इन दोनों को ऐड करके 15 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये दोनों को मिला करके जो अमाउंट आएंगे उतना आपको यहाँ पे नेट प्रीमियम देना पड़ता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि क्या-क्या ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी ओपन कर रखा है, 26 जून 51,700 का कॉल ऑप्शंस और 51,700 का पुट ऑप्शंस, यानी कि स्ट्राइक प्राइस हमारा सेम है और दोनों के अंदर हम लोग कॉल और पुट ऑप्शंस को क्या कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं। सो that यहाँ पे बी और बी लिखा हुआ है, इसका मतलब आप बाय करने वाले हो। मार्केट यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आपको लिमिट प्राइस सेट करना है तो आप यहाँ से क्लिक करके लिमिट प्राइस भी सेट कर सकते हो। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर लिमिट प्राइस डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप प्राइस अपने हिसाब से लिमिट प्राइस डाल सकते हो, किस लिमिट प्राइस पे आपको बाय करना है। प्लस के आइकन पर क्लिक करके इसको बढ़ा या फिर घटा सकते हो। जैसे जैसे बढ़ाओगे आपके यहाँ पे मार्जिन रिक्वायरमेंट भी बढ़ेंगे और ये अगर बढ़ेगा तो आपका नेट प्रीमियम भी बढ़ेगा। इस तरह से आप यहाँ पे लॉट साइज भी बढ़ा घटा सकते हो प्लस के आइकन पर क्लिक करके, या फिर अगर आपको दोनों के अंदर लॉट साइज बढ़ाने हैं तो आप यहाँ से भी लॉट मल्टीपल पर क्लिक करके क्या कर सकते हो, बढ़ा या फिर घटा सकते हो। तो ये चीजें हो गई। इसके अलावा ओवरऑल मार्जिन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, फाइनल मार्जिन दिखाई दे रहा है और हेज बेनिफिट यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे कोई भी पोजीशन को हेज नहीं किया हुआ है। इसके अलावा अगर आप अपने ऑर्डर को एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो एग्जीक्यूट ऑल ऑर्डर पर यहाँ पर स्वाइप करके डायरेक्टली यहाँ से अपने पोजीशन को बना सकते हो, यानी कि इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर सकते हो। लेकिन एग्जीक्यूट करने से पहले मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप पे ऑफ ग्राफ देख लें और स्ट्रेटजी बिल्डर के अंदर देख लें कि आपको यहाँ पे कितना प्रॉफिट या कितना लॉसेस होने वाला है, किस डायरेक्शन में मार्केट मूव करेगा। तो, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन तो आपको समझ में आ गया बाय स्ट्रेडल का ऑप्शन। अब यहाँ पे देखिए दूसरा ऑप्शन आता है सेल स्ट्रेडल का, यानी कि अगर आप सेल स्ट्रेडल पर क्लिक करोगे तो एक सेम स्ट्राइक प्राइस पे क्या कर सकते हो, आप शॉर्ट कर सकते हो कॉल और पुट दोनों साइड के प्रीमियम को। इससे होगा क्या, अगर मार्केट साइडवेज हो जाता है तो आपको कॉल और पुट दोनों ही साइड के जो प्रीमियम होंगे वो कम होते जाएंगे और आपको यहाँ पे बेनिफिट होता जाएगा, राइट। यहाँ पर आप सेल स्ट्रेडल में देख सकते हो कि ओवरऑल मार्जिन कितना रिक्वायरमेंट होगा, फाइनल मार्जिन कितना यहाँ पे रिक्वायर्ड हो रहा है और हेज बेनिफिट कितना मिलने वाला है। और यहाँ पे आपको फंड्स अवेलेबल दिखाई दे रहा है कि आपके वॉलेट के अंदर कितना है। इसके अलावा नेट प्रीमियम आपको कितना मिलेगा वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। नेट प्रीमियम आपको मिलता है सो that यहाँ पे ग्रीन में शो कर रहा है। पिछले वाले में आपने देखा था कि जब हमने बाई किया हुआ था तो वहां पे आपको प्रीमियम पे करने पड़ रहे थे। तो प्रीमियम यहाँ पे मिलता है। अगर आप शॉर्ट करोगे तो प्रीमियम मिलेगा, लेकिन आपको मार्जिन देना पड़ता है, राइट। अब यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी का हमने सेम स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करा हुआ है, कॉल और पुट दोनों साइड में। यहाँ पर एस एस लिखा हुआ है, इसका मतलब शॉर्ट करने वाले हैं। मार्केट प्राइस को अगर आप लिमिट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो लिमिट भी कन्वर्ट कर सकते हो। रिकमेंड यही रहेगा कि आप मार्केट प्राइस पे ही रहने दें, अदरवाइज अगर आप लिमिट प्राइस सेट करोगे तो एक ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा कभी-कभी और एक ऑर्डर आपका पेंडिंग में रह जाएगा, तो इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। सो that आपको मार्केट प्राइस ही यहाँ पर सेलेक्ट रहने देना है, चाहे आप बाय कर रहे हो चाहे आप शॉर्ट कर रहे हो, दोनों ही केसेस में आपको मार्केट रखना चाहिए। इसके अलावा अगर आप इंट्राडे को अगर नॉर्मल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो यहाँ से आप क्लिक करके इंट्राडे या फिर नॉर्मल में यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हो। क्वांटिटी चेंज करना है यहाँ से कर सकते हो। सेम वही सारी चीजें हैं। एलटीपी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, प्राइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मार्केट प्राइस पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, कितना मार्जिन रिक्वायर्ड होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ से अपने ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो ये तो हो गए बाय स्ट्रेडल और सेल स्ट्रेडल के बारे में। और यहाँ पर ध्यान देना कि आप चाहो तो एट द मनी पे भी ये काम कर सकते हो, इन द मनी में भी कर सकते हो और आउट ऑफ द मनी में भी कर सकते हो, राइट। तो ये स्ट्रेडल वाला जो सिस्टम है वो आप थोड़ा बहुत इन द मनी या थोड़ा बहुत आउट ऑफ द मनी में जा सकते हो। बहुत ज्यादा डीप इन द मनी या deep out of the money में आपको नहीं जाना है। जहां पे आपका एट द मनी चल रहा है उससे चार पांच स्ट्राइक प्राइस ऊपर या चार पांच स्ट्राइक नीचे अगर आप जाओगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे देखिए PCR ratio का मतलब क्या होता है ये हम लोग समझ लेते हैं। इसके बाद हम लोग स्ट्रेटजी बिल्डर के अंदर जाकर के देखेंगे, ये सारी चीजों को एनालिसिस करेंगे, ठीक है, पे ऑफ ग्राफ देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे पीसीआर के बारे में समझा देता हूँ और ओपन इंटरेस्ट के बारे में बता देता हूँ। ओपन इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, अगर मार्केट के अंदर एक सेलर्स आया, मतलब किसी ने सेल किया और एक बायर्स आया जो कि उस कॉन्ट्रैक्ट को बाय किया, तो यहाँ पे दोनों मिलाकर के एक यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट सेटल हो गए, यानी कि एक इंटरेस्ट यहाँ पर बन गया, तो यहाँ पे एक ओपन इंटरेस्ट जनरेट हो गया। वहीं कुछ देर बाद अगर ये जो शॉर्ट करके रखा हुआ है और ये जो बाय करके रखा हुआ है, अगर अपने पोजीशन को स्क्वायर अप करना चाहते हैं, एग्जिट करना चाहते हैं, तो ये जिसने सेल करके रखा हुआ है वो बाय कर लेगा और जिसने बाय करके रखा हुआ है वो सेल कर देगा। तो यहाँ पे अपने पोजीशन को स्क्वायर अप कर देंगे, एग्जिट कर देंगे। तो इस केस में क्या होगा, ओपन इंटरेस्ट वहां पे डाउन हो जाएगा, यानी कि कम हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे इतने सारे ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं, यानी कि इतने कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर बने हुए हैं, ये चीज आप यहाँ पर देख सकते हो। और ओपन इंटरेस्ट कॉल और पुट दोनों ही साइड में आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। देखिए पुट कॉल रेशियो का मतलब क्या होता है, पुट का open interest divided by call का ओपन इंटरेस्ट, जितना भी वैल्यू आता है वो आपको यहाँ पे PCR ratio के अंदर देखने को मिल जाता है, राइट। तो ये PCR ratio का मतलब क्या होता है ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ग्राफ की मदद से समझाता हूँ, ठीक है। लेट से यहाँ पे ए हमने एक लाइन ड्रॉ कर लिया। अगर मान लो कि PCR ratio 1 आता है, ठीक है, तो मार्केट क्या होगा, न्यूट्रल, ठीक है, मतलब मार्केट का व्यू रहता है कि मार्केट न्यूट्रल रहेगा अगर PCR ratio 1 के आसपास रहता है या फिर 1 रहता है। लेट से इस केस में अगर आप देखोगे तो 1 या 1 के नियर में है, तो हम लोग मान सकते हैं कि अगर मार्केट इस लेवल पर आता है तो मार्केट क्या होगा, न्यूट्रल रहेगा। अब अगर इस तरफ आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग लेट से मान लेते हैं कि 0.7 आ रहा है। अगर PCR रेशियो क्या निकल करके आ रहा है 0.7 या इसके आसपास, तो हम लोग मान करके चलेंगे कि मार्केट यहाँ से क्या हो सकता है, बुलिश हो सकता है, ठीक है। तो बुल मार्केट होता है अगर वन से कम होने लग जाता है PCR रेशियो, ठीक है। और एक्सट्रीम बहुत ज्यादा अगर इधर आ जाएगा तो फिर ये बियरिश में भी कन्वर्ट हो सकता है। लेकिन जनरली यहाँ पे क्या होता है, PCR रेशियो उतना ज्यादा ऊपर या उतना ज्यादा नीचे नहीं होता है। अगर वन है तो हम लोग न्यूट्रल मान करके चलेंगे, 0.7 या इसके आसपास है, 7.5 या 6.5 के आसपास, तो हम लोग मान सकते हैं कि मार्केट अभी बुलिश रहने वाला है। एंड अगर इसके अपोजिट साइड में अगर देखेंगे तो वन पॉइंट अगर सेवन या इसके ऊपर अगर रहता है तो हम लोग मान करके चलते हैं कि मार्केट क्या हो सकता है, बियरिश हो सकता है, ठीक है। तो ये सिचुएशंस होते हैं, एक लाइन आप ड्रॉ कर लो, इसको आप नोट डाउन कर लेना। अगर वन है तो न्यूट्रल, अगर 0.7 या इससे कम है तो हम लोग बुलिश मानेंगे, अगर 1.7 या उससे ऊपर है तो हम लोग इसको बेयरिश मानेंगे। लेकिन एक्सट्रीम बहुत ज्यादा अगर ऊपर चला जाता है तो हम लोग इसको रिवर्सल के रूप में भी मान सकते हैं, यानी कि यहाँ से बुलिश ट्रेंड भी आ सकता है। तो ये चीज को आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अब इसी के कंसेप्ट के हिसाब से आप यहाँ पर PCR रेशियो को देख करके अपना इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हो कि किस तरह से मार्केट यहाँ पे परफॉर्म कर सकता है। हालांकि अगर आपको पीसीआर के बारे में अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उसका लिंक। आपको पीसीआर के बारे में सारे लॉजिक के साथ समझा दूंगा कि वहां पर कैसे आपको PCR रेशियो देखना होता है और कैसे एनालिसिस करना होता है और इनका क्या इंटरप्रिटेशन होता है और क्यों होता है, सारे लॉजिक के साथ आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट। अब यहाँ पर देखिए straddle chain के अंदर क्या होता है। लेट से अभी हमारा ये वाला एट द मनी है, ठीक है। तो एट द मनी के अंदर हमारा प्रीमियम अभी कॉल और पुट दोनों का मिला करके कितना हो रहा है, 619 हो रहा है। अगर यहाँ पे स्ट्रेडल किया जा रहा है, यानी कि बाइंग करा जा रहा है या फिर शॉर्ट करा जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि हमको एक रेंज मिल जाता है ऊपर और नीचे की साइड में, ठीक है। और ये सेम चीज आप निफ्टी, बैंक निफ्टी किसी के अंदर भी कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ से चेंज करना होता है। अगर मुझे निफ्टी फिफ्टी में करना है तो निफ्टी फिफ्टी में मैं क्लिक कर दूंगा एंड यहाँ से हमारे सामने क्या हो जाएगा, निफ्टी फिफ्टी का straddle chain ओपन हो जाएगा। फिर निफ्टी का देखना चाहते हो तो यहाँ से देख सकते हो, या फिर अगर किसी स्टॉक्स का देखना है तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हो और उसका यहाँ पे straddle chain आप फाइंड आउट कर सकते हो, राइट। तो अभी यहाँ पर हम लोग निफ्टी फिफ्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी का जो स्ट्रेडल प्राइस है वो यहाँ पे कितना दिखाई दे रहा है, एट द मनी पे तेईस हजार पांच सौ पे यहाँ पे स्ट्रेडल प्राइस कितना दिखाई दे रहा है, 254 दिखाई दे रहा है। इसको हम लोग 250 राउंड फिगर में लेकर के चलते हैं। तो इससे हम लोग को एक रेंज मिल जाता है ऊपर और नीचे के साइड में कि मार्केट कितना ऊपर या फिर कितना नीचे जा रहा है। क्योंकि यहाँ पर अगर स्ट्रेडल बनाया जा रहा है, इसका मतलब इन सभी का व्यू है यहाँ पर कि मार्केट इतना या तो नीचे गिर सकता है या फिर इतना ऊपर की तरफ मार्केट मूव कर सकता है। तो लेट से अगर हमारा यहाँ पर व्यू बनता है कि दो सौ चौवन रुपये यहाँ पे प्रीमियम दिखाई दे रहा है कॉल और पुट का, तो हम लोग यहाँ पर दो सौ पचास के आसपास हम लोग मान सकते हैं, क्योंकि एट द मनी तेईस हजार पाँच सौ है, तो नीचे की साइड में तेईस हजार दो सौ पचास तक मार्केट गिर सकता है इस स्ट्राइक प्राइस के हिसाब से, प्रीमियम के हिसाब से। और ऊपर की तरफ अगर देखें तो तेईस हजार सात सौ पचास तक हम लोग मान सकते हैं कि ऊपर की साइड में मार्केट इतना मूव कर सकता है। तो अगर आपको शॉर्ट करना है, राइट, अगर आपको स्ट्रैंगल बनाना है तो स्ट्रैंगल बनाने के लिए आप क्या करोगे, इस रेंज के बाहर जाकर के और इस रेंज के बाहर जाकर के आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हो, जिससे आपको प्रीमियम का बेनिफिट मिल जाएगा। अगर मार्केट उतना मूव नहीं करता है तो आपको सारे प्रीमियम मिल जाएंगे एक्सपायरी डे तक। तो एक्सपायरी डे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जैसे सत्ताईस जून चौबीस का एक्सपायरी डे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा straddle chain के अंदर टॉप में आपको यहाँ पर दिखाई देता है open price, high price, low price और प्रीवियस क्लोज प्राइस। तो ये सारी चीजें हैं straddle chain के अंदर। चलिए अब हम लोग स्ट्रेटजीज बिल्डर के अंदर जाकर के देखते हैं कि यहाँ पे कैसे इसको यूज करना है। लेट से हम लोगों को किसी भी एक स्ट्राइक प्राइस को सेलेक्ट कर लेना है। लेट से यहाँ पे इसको देख लेते हैं तेईस हजार पाँच सौ पचास का सी इन बिल्डर के अंदर। तो मैंने यहाँ पर क्लिक करा एंड यहाँ पर आप स्ट्रेटजीज बिल्डर के अंदर रीडायरेक्ट हो जाओगे और यहाँ पर आप अपना पे ऑफ ग्राफ देख सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा स्ट्रेडल स्ट्रेटजीज बना हुआ है जो कि सेम स्ट्राइक प्राइस पे है तेईस हजार पाँच सौ पचास पे, तेईस हजार पाँच सौ पचास पे कॉल और पुट ऑप्शन है यहाँ पे, जो कि सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस का एक्सपायरी डे है। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से मैनुअली भी चेंज करके मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे बाय किया हुआ है, अगर आप सेल करना चाहते हो तो यहाँ से आप कन्वर्ट कर सकते हो क्लिक करके, लेकिन अभी मैं यहाँ पे बाय बाय ही रहने दूंगा। यहाँ से लॉट साइज आप चेंज कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे लिमिट प्राइस डालना है तो आप यहाँ से लिमिट प्राइस भी डाल सकते हो कि किस लिमिट प्राइस पे आपको बाय करना है। जैसे कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम एटी नाइन रुपीज यहाँ पर लिमिट दिखाई दे रहा है और पुट ऑप्शंस का प्रीमियम एक सौ चौहत्तर रुपए तीन पैसे के यहाँ आपको लिमिट प्राइस दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर आपको मार्केट प्राइस पे लेना है तो मार्केट प्राइस पे लेने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा एंड ये मार्केट प्राइस पे सेलेक्ट हो जाएगा। तो रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप मार्केट प्राइस पे सेलेक्ट करके इसको बाय या फिर शॉर्ट करें, राइट। इसके अलावा अगर आपको और भी लेग्स ऐड करने हैं तो यहाँ से भी ऐड कर सकते हो या फिर ऐड न्यू पर क्लिक करके आपको यहाँ पे ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगा, यहाँ से भी आप किसी भी लेग को ऐड कर सकते हो। अभी फिलहाल मैं इसको ऐड नहीं करता हूँ। इसके अलावा अगर आपको फास्ट क्रिएट पर क्लिक करेंगे तो आपको बना बनाया स्ट्रेटजीज मिल जाएगा बहुत सारा। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो यहाँ पर आपको बहुत सारे स्ट्रेटजीज दिखाई दे रहे हैं, जिस पर भाई आप क्लिक करोगे वो स्ट्रेटजीज आपके सामने यहाँ पर बन जाएंगे एंड आपको पे ऑफ ग्राफ के अंदर भी दिखाई देगा। तो अभी फिलहाल मैं इन सबको ऐसे ही रहने देता हूँ एज इट इज. इसके नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पे फंड मार्जिन दिखाई दे रहा है कि ओवरऑल मार्जिन यहाँ पे कितना लगने वाला है, फाइनल मार्जिन आपको दिखाई दे रहा है, हेज बेनिफिट और नेट प्रीमियम आपको यहाँ पर कितना देना पड़ेगा वो चीज आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर आप फंड ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से भी टॉप अप करके फंड को ऐड कर सकते हो। आपके वॉलेट के अंदर कितना फंड अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। इसके नीचे आप अपना प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हो कि मैक्सिमम प्रॉफिट इसके अंदर कितना होगा, तो यहाँ पे अनलिमिटेड दिखाई दे रहा है। एंड मैक्सिमम लॉस आपका इस ट्रेड के अंदर कितना हो सकता है, तो छह हजार तीन सौ बत्तीस रुपए का, चाहे मार्केट कहीं भी चला जाए।
राइट। इसके अलावा इसके ग्रीक्स आप यहाँ पर देख सकते हो, Delta theta gamma vega, और यहाँ पे ब्रेक इवेंट पॉइंट भी दिखाई दे रहा है कि किस किस प्राइस पे मार्केट रहेगा तो आपका आप ब्रेक इवेंट पे रहोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ देखोगे तो तेईस हजार आठ सौ तेरह दिखाई दे रहा है ब्रेक इवेंट, और तेईस हजार दो सौ छियासी रुपए नीचे की तरफ का लेवल आपको दिखाई दे रहा है, जो कि आपको पे ऑफ ग्राफ के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। अभी मार्केट करेंटली यहाँ पर है, ठीक है, ये वाला जो लाइन है यहाँ पर मार्केट करेंटली है। अगर मार्केट इस तरफ जाता है, ठीक है, मतलब अगर गिरता है मार्केट तो कितना आपको प्रॉफिट होगा, कितना गिरेगा तो कितना प्रॉफिट होगा, एक्सपायरी के दिन और आज के दिन दोनों आपको यहाँ पर दिखाई दे देता है कि कितना प्राइस में आपको चेंजेस देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर की साइड में जाता है, बढ़ता है, तो मार्केट कितना तक रहेगा तो कितना आपको लॉस होगा, प्रॉफिट होगा आज के दिन में और एक्सपायरी डे के दिन में। इसके अलावा कितना ऊपर और कितना नीचे जा सकता है, तो आप यहाँ से एनालिसिस कर सकते हो कि आपको कितना प्रॉफिट या फिर कितना लॉसेस हो सकते हैं इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजीज के अंदर। तो ये सारी चीजें हैं जो कि straddle chain के अंदर आपको देखने को मिलता है। और इतना ही नहीं, आप यहाँ पे पीएनएल टेबल, स्ट्रेटजीज चार्ट और मल्टी स्ट्राइक ओपन इंटरेस्ट आप यहाँ से देख सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं जो कि straddle chain के अंदर आपको देखने को मिलता है। अब इस तरह से आप यहाँ पे straddle chain को यूज करके आप अपने एनालिसिस को और भी बेहतर और आसान बना सकते हो, राइट। एंड जो भी आपको ट्रेड लेने होंगे आप यहाँ से भी चाहें तो ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आज के इस वीडियो में आपको straddle chain के बारे में सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड अगर आपने अभी तक धन के ऊपर अपना अकाउंट ओपन नहीं किया हुआ है तो आपको अकाउंट ओपनिंग लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। चलिए फिलहाल अभी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।